तो फाइनली बच्चों, जिस वीडियो का आपको इंतजार था वो वीडियो आपके लिए आ चुका है। नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप Rajasthan Board कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको Rajasthan Board कक्षा 10 Vigyan का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूं जो आपके इस बार बोर्ड परीक्षा में आने वाला है। तो इस पेपर को आपको एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार करना है। अगर आपने ये पेपर एग्जाम से पहले अच्छे से आपने तैयार कर लिया तो Vigyan के पेपर में आप 80 में से 80 नंबर का जो स्कोर है वो आराम से कर सकते हैं, यानी 80 में से 80 नंबर है वो आराम से आप ला सकते हैं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। सबसे पहले पेपर में आपको खंड ए दिया गया है, यानी सेक्शन ए दिया गया है और इसमें प्रश्न संख्या 1 है आपके कि निम्न प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प चयन कर उत्तर पुस्तिका में लिखिए। यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा है आपको कि लार में उपस्थित एंजाइम है, तो लार में कौन सा एंजाइम है वो उपस्थित होता है? तो ए ऑप्शन में आपके लाइपेज और बी में आपके टाइलिन और स में आपके पेप्सिन और द में आपके रेनिन। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपके टाइलिन, यानी टाइलिन एंजाइम है वो आपके लार में उपस्थित होता है। और जो क्वेश्चन है वो आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है, तो आप देख सकते हैं इसको अच्छे से और कंप्लीट पेपर आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है आपके कि कोशिका की ऊर्जा मुद्रा है, यानी कोशिका की जो ऊर्जा मुद्रा है वो क्या होती है? तो ए ऑप्शन में आपके एटीपी और बी में आपके आरएनए और स में डीएनए और द में आपके एडीपी। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ए ऑप्शन, यानी कोशिका की ऊर्जा मुद्रा है वो एटीपी कहलाती है। ओके, और उसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके कि निम्नलिखित में से स्वपोषी है, यानी निम्नलिखित में से आप आपको स्वपोषी बताना है। यहाँ पर स्वपोषी का अर्थ होता है कि जो अपना पोषण स्वयं बनाता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन में मानव यानी मनुष्य और ब में आपके फफूंद और स में आपके हरा शैवाल और द में आपके अमरबेल। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या होगा? अमरबेल, यानी अमरबेल है वो इनमें से स्वपोषी है। तो द ऑप्शन है वो आपका इसमें सही होगा। और उसके बाद प्रश्न संख्या 4 है आपके कि दो तंत्रिका दो तंत्रिकाओं के बीच दो तंत्रिकाओं के बीच खाली स्थान कहलाता है। तो ए में आपके एक्सोन, बी में आपके न्यूरॉन, स में आपके सिनेप्स और द में आपके दुर्मिका। तो दो तंत्रिकाओं के बीच जो रिक्त स्थान होता है, जो खाली स्थान होता है, उसको हम सिनेप्स कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो होगा स ऑप्शन। ओके, और उसके बाद प्रश्न संख्या 5 है आपके कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। तो प्रकाश का जो वेग है वो न्यूनतम होता है, यानी सबसे कम किसमें होता है? तो ए ऑप्शन में आपके निर्वात ब में आपके जल और स में आपके वायु और द में आपके कांच। तो प्रकाश का वेग है वो न्यूनतम किस में होता है? कांच में होता है। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपके द ऑप्शन, यानी प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है कांच में। और एक बात और भी आपको ध्यान रखनी है कि प्रकाश का जो वेग है वो सर्वाधिक किस में होता है? तो प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है आपके निर्वात में, यानी सबसे ज़्यादा निर्वात में होता है और सबसे कम किस में होता है? कांच में। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके प्रश्न संख्या छः है आपके कि समतल दर्पण का आवर्धन होता है, यानी जो समतल दर्पण है उसका आवर्धन कितना होता है? तो ए ऑप्शन में आपके प्लस एक, ब में आपके माइनस एक और स में आपके जीरो और द में आपके अनंत। तो समतल दर्पण है उसका जो मैग्निफिकेशन है, जो आवर्धन है वो प्लस एक होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपके ए ऑप्शन। ओके, और उसके बाद नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर सेवन है कि विद्युत आवेश का मात्रक है, यानी विद्युत आवेश है उसका मात्रक क्या होता है? तो ए में आपके ओम दे रखा है, ब में कुलाम, स में एम्पियर और द में वाट। तो विद्युत आवेश का मात्रक क्या कहलाता है? कुलाम। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपके ब ऑप्शन। ओके, और उसके बाद प्रश्न संख्या आठ है आपके कि बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो ए ऑप्शन में आपके आर्गन, ब में आपके हाइड्रोजन, स में आपके नाइट्रोजन और द में आपके मीथेन। तो बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? तो नाइट्रोजन गैस है वो भरी जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपके स ऑप्शन। ओके, और उसके बाद प्रश्न संख्या नौ है आपके कि स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। जो स्थायी चुंबक होते हैं वो किसके बनाए जाते हैं? तो ए ऑप्शन में तांबे के, ब में आपके नरम लोहे और स में आपके इस्पात के और द में आपके पीतल के। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? यानी इस्पात। जो स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं वो किसके बनाए जाते हैं? इस्पात के बनाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर आएगा आपके स ऑप्शन। और उसके बाद प्रश्न संख्या दस है आपके कि साग सब्जियों का, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनाना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ए ऑप्शन में आपको उष्मा शोषी दे रखा है, ब में आपके उष्मा छेपी है, स में आपके उपचयन है और द में आपके अपचयन है। तो साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनाना कौन सी अभिक्रिया है आपके? उष्मा छेपी। तो आपका राइट आंसर क्या आएगा इसमें? ब ऑप्शन। ओके, यानी ब ऑप्शन है वो आपका सही होगा। और उसके बाद प्रश्न संख्या ग्यारह है आपके कि किसी उदासीन विलयन, किसी उदासीन विलयन में पीएच का मान क्या होगा? तो किसी उदासीन विलयन में पीएच का मान कितना होता है आपके? सात होता है। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा आपके? The option. ओके, और उसके बाद प्रश्न संख्या बारह है आपके कि सीसा एवं टिन की मिश्र धातु को कहते हैं। तो सीसा और टिन है उसकी मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो सीसा और टिन है उसकी मिश्र धातु को सोल्डर कहते हैं। क्या कहते हैं? सोल्डर। तो इसका राइट आंसर भी क्या होगा आपके?
ब ऑप्शन। ओके, और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न संख्या दो है आपके, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है आपको। इसमें पहला प्रश्न है कि आयोडीन की कमी से होने वाला रोग, तो आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? गलगंड रोग या गोइटर रोग या घेंगा रोग। ओके, तो मैंने तीन नाम बताए, इनमें से एक नाम आपको लिखना है। और दूसरा प्रश्न है माँ के रुधिर से भ्रूण को पोषण प्रदान करने वाली जो संरचना है, जो स्ट्रक्चर है, वो क्या कहलाती है? तो माँ के रुधिर से भ्रूण को पोषण प्रदान करने वाली संरचना का नाम होता है अपरा। ओके, अपरा या फिर प्लेसेंटा भी आप इसको कह सकते हैं। और उसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके कि सरदार सरोवर बांध कौन सी नदी पर निर्मित हुआ, यानी सरदार सरोवर बांध है वो किस नदी पर निर्मित हुआ, तो उस नदी का आपको नाम लिखना है। तो उस नदी का नाम होगा आपके नर्मदा नदी। ओके, और प्रश्न संख्या चार है आपके कि पृथ्वी पर अंतिम ऊर्जा का स्रोत क्या कहलाता है? तो पृथ्वी पर अंतिम ऊर्जा का स्रोत क्या कहलाता है आपके? तो पृथ्वी पर अंतिम ऊर्जा का स्रोत सूर्य कहलाता है। तो इसमें आपको सूर्य लिखना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या पाँच है आपके कि निर्वात में प्रकाश का वेग, निर्वात में प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है, न्यूनतम होता है आपके कांच में। तो निर्वात में प्रकाश का वेग होता कितना है? तीन गुणा तीन गुणा दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, ये आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या छः है आपके कि प्रतिरोधकता का मात्रक है, तो प्रतिरोधकता का प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध। ओके, प्रतिरोधकता का दूसरा नाम होता है आपके विशिष्ट प्रतिरोध, तो इसका जो मात्रक है वो क्या होता है? ओम गुणा मीटर, यह आपको ध्यान रखना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या तीन है आपके कि अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, यानी प्रश्नों का उत्तर एक शब्द या एक पंक्ति में आपको देना है। तो इसमें पहला है एटीपी व एडीपी का पूरा नाम लिखिए। और दूसरा प्रश्न है कि फलों को पकने में कौन सा पादप हार्मोन सहायक होता है? तो फलों को पकने में इथाइलिन जो पादप हार्मोन है वो सहायक है। और उसके बाद प्रश्न संख्या तीन है आपके कि कोई दो जीवाश्म ईंधनों के नाम लिखिए। तो कोई दो जीवाश्म ईंधन कौन कौन से? एक तो कोयला है आपके और दूसरा पेट्रोलियम। और प्रश्न संख्या चार है आपके कि सीएफसी का पूरा नाम लिखो। तो सीएफसी का पूरा नाम होता है आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन या फ्रियोन भी इसको हम कह सकते हैं। और पांचवा प्रश्न है कि किसी तार का प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है? तो किसी तार का प्रतिरोध है वो आपके ताप पर, लंबाई पर, दाब पर और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल पर निर्भर करता है। और उसके बाद प्रश्न संख्या छः है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति क्या कहलाती है? और प्रश्न संख्या सात है कि विद्युत धारा के मात्रक को परिभाषित कीजिए। तो इसमें विद्युत धारा का जो मात्रक है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? एम्पियर। तो इसमें एम्पियर की परिभाषा आपको लिखनी है। और उसके बाद प्रश्न संख्या आठ है कि विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण कैसे किया जाता है? तो विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण है वो विद्युत शक्ति के द्वारा किया जाता है। ओके, तो इसमें विद्युत शक्ति आएगा। और जिस क्वेश्चन का आंसर, किसी भी क्वेश्चन के आंसर में अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं और उसका जो उत्तर है वो आपको या तो टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा या फिर व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। और व्हाट्सएप ग्रुप और जो टेलीग्राम ग्रुप है उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो वो ज्वाइन कर सकते हैं आप। और उसके बाद में है पीएच स्केल को परिभाषित कीजिए, यानी पीएच स्केल की आपको परिभाषा लिखनी है। और उसके बाद प्रश्न संख्या 10 है कि अपच का उपचार करने के लिए किस औषधि का उपयोग किया जाता है? तो अपच का उपचार करने के लिए एंटासिड जो औषधि है उसका हम उपयोग करते हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या 11 है कि धातु को उसके ऑक्साइड से प्राप्त करने के लिए किस रासायनिक प्रक्रम का उपयोग किया जाता है, उस रासायनिक प्रक्रम का हमें नाम लिखना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या 12 है आपके कि स्वादिष्ट व खस्ता पकौड़े बनाने के लिए किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है, उस सोडियम यौगिक का नाम लिखना है। और उसके बाद खंड ब दिया गया है, यानी सेक्शन बी दिया गया है। और सेक्शन बी में आपके लघुत्तरात्मक प्रश्न है, प्रश्न संख्या 4 से 16, यानी 4 से 16 तक के जो प्रश्न है वो आपके लघुत्तरात्मक हैं, तो इनके उत्तर हैं वो आपको अच्छे से याद करने हैं। तो यहाँ पर प्रश्न संख्या 4 है आपके कि पाचक एंजाइमों के कार्य लिखिए, यानी जो पाचक एंजाइम है उनके आपको कार्य लिखने हैं। और प्रश्न संख्या 5 है कि जीवाश्म क्या है, यानी जीवाश्म की परिभाषा लिखनी है। और जीवाश्म की जो आयु होती है, जीवाश्म की जो आयु होती है उसका निर्धारण है वो हम कौन सी विधि के द्वारा करते हैं, तो उस विधि का आपको नाम लिखना है। और प्रश्न संख्या 6 है आपके कि नई जाति या स्पीसीज के उद्भव में कौन कौन से कारक सहायक होते हैं, उन कारकों के आपको नाम लिखने हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या 7 है आपके कि संपोषणीय विकास से क्या तात्पर्य है, यानी संपोषणीय विकास है उसको हमें परिभाषित करना है। और प्रश्न संख्या 8 है आपके कि लेंस की क्षमता को परिभाषित कीजिए, यानी लेंस की जो क्षमता है उसकी हमें परिभाषा उसकी हमें परिभाषा लिखनी है। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके क्वेश्चन नंबर 9 है कि ओम का नियम लिखिए, यानी ओम का नियम है वो हमें लिखना है। और प्रश्न संख्या 10 है कि 20 ओम प्रतिरोध की कोई विद्युत स्त्री 5 एम्पियर विद्युत धारा लेती है तो 30 सेकंड में उत्पन्न ऊष्मा ज्ञात कीजिए। इसमें हमें ऊष्मा निकालना है, ओके, यानी ऊष्मा का मान है वो कितना होगा वो बताना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या 11 है आपके कि फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम लिखिए, तो फ्लेमिंग का जो वाम हस्त नियम है वो आपको लिखना है। और प्रश्न संख्या 12 है कि आयनिक यौगिकों का गलनांक उच्च क्यों होता है, तो आयनिक यौगिक है उनका गलनांक है वो उच्च क्यों होता है वो आपको बताना है। और प्रश्न संख्या 13 है आपके कि रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए। तो रेडॉक्स अभिक्रिया की परिभाषा लिखनी है और इसका एक एग्जाम्पल भी आपको देना है। और प्रश्न संख्या चौदह है कि लोहे को जंग से बचाने के दो तरीके बताइए, यानी लोहे को हम जंग से किस प्रकार से बचा सकते हैं, तो इसके कोई दो तरीके हैं, इसके कोई दो उपाय आपको बताने हैं। और प्रश्न संख्या पंद्रह है आपके मैट्रिक्स किसे कहते हैं। अब देखिए मैट्रिक्स का दूसरा नाम है आपके गैंग, तो गैंग की परिभाषा इसमें आपको लिखनी है। और उसके बाद प्रश्न संख्या सोलह है आपके कि एनोड पंख किसे कहते हैं, यानी एनोड पंख है उसकी हमें परिभाषा लिखनी है। और उसके बाद पेपर में सेक्शन सी हमें दिया गया है, यानी खंड स दिया गया है और इसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, यानी प्रश्न सत्रह से बीस इनके हमें उत्तर लिखने हैं। तो प्रश्न संख्या सत्रह है आपके, प्रश्न संख्या सत्रह है कि स्वपोषी पोषण तथा विषमपोषी पोषण में अंतर लिखिए, यानी स्वपोषी और विषमपोषी इन दोनों पोषण में हमें अंतर बताना है, इन दोनों में हमें डिफरेंस बताना है। अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो ये अथवा वाला क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं, यानी यहाँ पर एक क्वेश्चन आपको करना है जिसमें प्रकाश संश्लेषण किसे कहते हैं, यानी प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा लिखनी है और प्रकाश संश्लेषण प्रक्रम में होने वाली तीन मुख्य घटनाओं का आपको वर्णन करना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 है आपके, 18 में पूछा है आपको कि समजात और समरूप अंगों को उदाहरण सहित समझाइए, यानी जो समजात और समरूप अंग है उनको हमें उदाहरण सहित समझाना है। और अथवा में है कि पादप हार्मोन क्या है, यानी पादप हार्मोन की परिभाषा लिखनी है और तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाना है। तंत्रिका कोशिका का दूसरा नाम होता है आपके न्यूरॉन, ओके, तो न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र भी हमें बनाना है। उसके बाद प्रश्न संख्या उन्नीस है आपके कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं किसे कहते हैं, यानी चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की परिभाषा याद करनी है और चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की कोई चार विशेषताएं लिखिए। तो चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की कोई चार विशेषताएं भी आपको लिखनी है। और अथवा में प्रश्न दिया गया है कि विद्युत जनित्र का नामांकित चित्र बनाइए। विद्युत जनित्र का विद्युत जनित्र का दूसरा नाम होता है आपके डायनेमो, ओके, तो विद्युत जनित्र या डायनेमो का नामांकित चित्र बनाना है और विद्युत जनित्र का सिद्धांत भी हमें लिखना है, यानी इसका प्रिंसिपल भी हमें बताना है, इसका सिद्धांत भी बताना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या बीस है कि संयोजन और वियोजन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। तो संयोजन और वियोजन अभिक्रिया है उनको हमें उदाहरण सहित समझाना है। और अथवा में प्रश्न दिया गया है हमें कि विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। तो एक तो विस्थापन है और दूसरी आपके द्विविस्थापन, इन दोनों अभिक्रियाओं को हमें उदाहरण सहित समझाना है। उसके बाद खंड द दिया गया है यानी सेक्शन डी, और सेक्शन डी में आपके निबंधात्मक प्रश्न है, प्रश्न संख्या 21 से 30 के उत्तर हमें लिखने हैं। तो प्रश्न संख्या 21 हमें दिया गया है और प्रश्न संख्या 21 में हमें टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि नर व मादा हार्मोन का नाम लिखिए, नर और मादा हार्मोन के नाम लिखने हैं। और दूसरा प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाइए, तो मानव मस्तिष्क है उनका नामांकित चित्र बनाना है। तीसरा प्रश्न है कि हार्मोन और एंजाइम में अंतर लिखना है, तो हार्मोन व एंजाइम में आपको अंतर भी बताना है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपके इसके अथवा में, यानी अथवा में क्वेश्चन दिया गया है, इसमें भी टोटल तीन क्वेश्चन है। इसमें पहला क्वेश्चन है कि पीनियल ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन का नाम लिखिए। तो पीनियल ग्रंथि द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित होता है। और दूसरा है आपके प्रतिवर्ती क्रिया और टहलने के बीच क्या अंतर है। और तीसरा प्रश्न है अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों में क्या अंतर है। तो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथियों में अंतर बताना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बाईस है आपके, क्वेश्चन नंबर बाईस में आपको पहला प्रश्न दिया है कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण के उपयोग लिखिए। और दूसरा प्रश्न है आभासी व वास्तविक प्रतिबिंब में अंतर लिखिए। और उसके बाद तीसरा प्रश्न आपको न्यूमेरिकल दिया है कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है तो प्रतिबिंब की स्थिति और प्रकृति हमें ज्ञात करनी है। और उसके बाद अथवा में प्रश्न दिया है कि प्रकाश का अपवर्तन किसे कहते हैं, यानी प्रकाश के अपवर्तन की परिभाषा लिखनी है और प्रकाश के अपवर्तन के नियम लिखने हैं। और आयताकार कांच के स्लैब से प्रकाश के अपवर्तन को चित्र की सहायता से हमें समझाना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर तेईस है और क्वेश्चन नंबर तेईस में पहला प्रश्न है कि भर्जन व निस्तापन को समझाइए। दूसरा प्रश्न है धातुओं और अधातुओं में चार चार अंतर लिखिए। तीसरा प्रश्न है खनिज और अयस्क को परिभाषित कीजिए। और अथवा में भी प्रश्न दिया गया है कि जिंक की, इसमें पहला प्रश्न है कि जिंक की सल्फ्यूरिक अम्ल से अभिक्रिया होने पर गैस अक्स बनती है। ओके, तो गैस अक्स का नाम बताना है और अभिक्रिया का समीकरण बताना है। दूसरा प्रश्न है कि उस यौगिक का नाम लिखिए जिसका उपयोग श्याम श्वेत फोटोग्राफी में किया जाता है। और तीसरा प्रश्न है कि भूजे हुए चूने व संगमरमर का सूत्र लिखिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आपको अच्छे से तैयार करना है। तो ये पूरा पेपर आपको अच्छे से याद करना है एग्जाम से पहले। अगर ये पूरा पेपर आपने अच्छे से तैयार कर लिया तो Science के पेपर में आप अस्सी में से अस्सी नंबर पूरे ला सकते हैं।